बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम to everyone, welcome back again to my channel. आज मैं आपसे शेयर करूंगी अपनी लंच टू आफ्टरनून रूटीन। अभी तकरीबन टाइम हो रहा है ट्वेल्व ओ क्लॉक और मारिया जो है वो स्कूल से आ गई थी और ना आते साथ मैंने इन दोनों को, जो मारिया और शहीर हैं, इन दोनों को मैंने शावर देते था। आज सुबह से ही जो है ना मैं घर की क्लीनिंग में बिज़ी थी क्योंकि रात को थोड़ी सी आंधी वगैरह आई थी तो विंडोज़ वगैरह खुली हुई थी तो घर बहुत मट्टी मट्टी हुआ हुआ था। हेल्पर आई थी सुबह तो आते साथ ही बस मैंने उससे जो है ना क्लीनिंग, मॉपिंग और डस्टिंग वगैरह करवा के सारी विंडोज़ को जो है ना मैंने बंद कर दिया था क्योंकि अब ना एक तो गर्मी भी शदीद हो गई हुई है और बाहर से अब गर्म हवाएँ आती है तो विंडोज़ खोलने का फ़ायदा कोई नहीं होता, तो मैं शाम में सिर्फ विंडोज़ खोलती हूँ ना। तो बस वो क्लीनिंग वगैरह करवाई, ख़ुद भी शावर लेके मैं आ गई थी किचन में। अभी मैं बना रही थी यहाँ पे चिकन बिरयानी, बहुत झटपट जो है ना बनने वाली रेसिपी आज आपके साथ शेयर करूँगी। यहाँ पे मैंने ले लिया था चिकन, इसको अच्छी तरह वॉश करने के बाद मैंने इसको हंडिया में डाला और साथ इसमें मैंने ऐड किया था लहसुन अदरक का पेस्ट। ये तकरीबन दो चम्मच जो है मैंने इसमें ऐड किया था। साथ में मैंने दो नींबू का जो रस था ना वो इसमें ऐड किया था और मैंने इसमें डाले थे तकरीबन चार दरमियाने साइज़ के प्याज ले लिए थे, उनको बारीक काट के मैंने इनको ऑयल में डाल के ना इनको फ्राई कर लिया था और ऑयल मतलब प्याज निकाल के मैंने इसमें डाल दिया। जो ऑयल है ना वो वेस्ट नहीं करना, वो हम लोग ना इसी में यूज़ कर लेंगे, ठीक है। और इसमें मैंने डाल दिया था हस्ब ज़ायका नमक और एक चम्मच जो है मैंने कुटी हुई लाल मिर्च का है ना वो मैंने इसमें ऐड किया था। वैसे अगर इसमें कश्मीरी मिर्च डाली जाए ना, कश्मीरी लाल मिर्च, तो बहुत अच्छा कलर आता है। मेरे पास अभी नहीं थी तो फिर मैंने जो सादी सुर्ख मिर्च होती है ना वही ऐड कर ली थी। हाफ़ प्याली जो है मैंने इसमें दही का ऐड किया था और बिरयानी मसाले का हाफ़ से थोड़ा ज़्यादा ही पैकेट था मेरे पास जो मैंने इसमें ऐड किया है, ये ऐड कर दिया। और लास्ट में मैंने इसमें डाल दिया था वो ऑयल जिसके अंदर मैंने जो है ना प्याज ब्राउन किया था ना, वो ऑयल जितना था मैंने सारा जो है वो इसमें ऐड कर दिया था क्योंकि बिरयानी में थोड़ा सा ऑयल आपको ज़्यादा डालना होता है क्योंकि फिर जब दम लगाना होता है तो चावलों में हल्का सा ऑयल होना तभी चावल वो खिले खिले और अच्छे से बनते हैं। साथ इसमें मैंने डालती थी दो आलू। वैसे तो मैं आलू नहीं डालती लेकिन आज हस्बैंड कहते बिरयानी बनाओगी तो उसमें ना आलू भी ऐड कर लेना, तो बस मैंने यहाँ पे आज दो आलू भी ऐड कर लिए थे। मैं कहा चलो देखते हैं कि आलू से इसका ना क्या टेस्ट आता है या क्या फ़र्क पड़ता है आलू डालने से, लेकिन अच्छे लगे थे आलू भी ना बिरयानी के अंदर। बस इन सबको मिक्स करके मैंने चढ़ा दिया था चूल्हे पे और तकरीबन आधा घंटा जो है ना मैंने इसको दम पे रखा था। और आधे घंटे के बाद जो है जब मैंने इसको चेक किया तो चिकन जो है ना वो अच्छे तरीके से गल चुका हुआ था, आलू भी गले हुए थे, उन्होंने जो, जो पानी छोड़ा हुआ था ना, बस यहाँ पे मैं जो है ना वो आंच तेज़ करके इसका पानी जो है ना वो अच्छी तरह से खुश्क करके ना इसको भून लूँगी चिकन को।
साथ पे मैंने साथ फिर पानी भी चढ़ा दिया था चावलों के लिए और इसमें मैंने खड़े मसाले ऐड किए थे, बाद बादियान का फूल, कड़ी पत्ता, थोड़े से लौंग और जो है ना साथ में मैंने जो दालचीनी होती है ना वो मैंने ऐड की थी इसमें। छोटी इलायची भी मैंने एक से दो इसमें जो है वो डालती थी। बस इससे जो होता है ना खुशबू बहुत अच्छी हो जाती है चावलों में। लेकिन जब चावल डालने के बाद आता है ना बॉयल वगैरह, तो मैं ये चीज़ें वगैरह जो है ना ऊपर से निकाल लेती हूँ, क्योंकि बच्चे जो है ना वो लाइक नहीं करते ऐसे खड़े मसाले वगैरह मुँह में आए, तो इसलिए फिर जो है ना मैं ऊपर से निकाल लेती हूँ जब मैं चावल वगैरह छानती हूँ। चावलों को मैंने बॉयल कर लिए थे, इनमें मैंने तकरीबन दो से तीन परसेंट जो है ना चावलों की करनी रखी थी, बाकी आलमोस्ट जो है ना मेरे चावल कुक ही थे। यहाँ पे बस मैं बिरयानी की लेयर्स लगा रही हूँ और बिरयानी की लेयर ना लगे तो फिर बिरयानी बिरयानी नहीं लगती ना। तो बस यहाँ पे मैंने एक दो ही तय लगाई थी बिरयानी की मैंने, और यहाँ पे एक एक लेयर लगाने के बाद इसमें मैंने मसाला डाल दिया था, बाकी और दूसरी लेयर में भी मैं, मैंने जो है ना वो मसाला ऐड करके इसमें हल्का सा जो है ना येलो फूड कलर ऐड किया था। साथ में मैंने इसमें फ़्रेश जो है ना मिंट मतलब पुदीना जो था ना वो मैंने ऐड किया था। और इतनी अच्छी पुदीने की खुशबू आती है ना बिरयानी के अंदर, तो बहुत अच्छा उससे टेस्ट भी आ जाता है बिरयानी में, और बड़ी अच्छी जब दम खुलता है तो बहुत अच्छी स्मेल आती है। तो मैंने यहाँ पे बस पुदीना ऐड किया था, साथ में मैंने बारीक कटी हुई जो है ना हरी मिर्ची ऊपर डाल के इसको मैंने लगाते थे दम पे। तकरीबन मैंने पाँच से आठ मिनट का दम लगाया था, क्योंकि चावल चावल जो है ना मेरे ऑलरेडी कुक थे, बस थोड़ा सा इनमें जो है ना मैंने करनी हल्की सी रखी थी जो दम में जो है ना कवर हो गई थी पाँच से सात मिनट के अंदर। और बच्चे आज घर ही थे, छुट्टी पे थे क्योंकि उनके एग्ज़ाम्स हो रहे हैं ना बच्चों के, तो वो आज छुट्टी थी बच्चों को, तो बच्चे घर ही थे और बस उनको यहाँ पे मैं अब खाना वगैरह देने लगी हूँ। उसके बाद मुझे नमाज़ पढ़नी है और बच्चों को मैंने बोलता खाना खा के आप लोग ना शावर वगैरह ले लो। खाना वगैरह खा के बच्चे जो है ना वो शावर वगैरह ले रहे थे और मैंने जो है ना किचन वगैरह नीट करने के बाद छोटा सा एक नैप ले लिया था, पंद्रह से बीस मिनट के लिए बस लेट के थे तो मैं फ़्रेश हो गई थी। उसके बाद जो है अशोक को मैं यहाँ पे मैथ करवा रही थी क्योंकि उसका कल जो है ना मैथ का जो है वो एग्ज़ाम था, ठीक है। वैसे तो अकेडमी जाके वहीं पे तैयारी करके आता है, लेकिन जो घर में टाइम होता है ना, मेरी कोशिश होती है मैं घर में ख़ुद भी ना बच्चों पे चेक एंड बैलेंस रखूँ। सुबह के टाइम जैसे मैं किचन में बिज़ी होती हूँ ना या घर के कामों में, तो मैंने इसको ना सम्स जो थे वो मैंने पेपर पे लिख दिए थे, बुक्स वगैरह मैंने अपने पास रख ली थी इसकी सारी, और उसको मैंने कहा था कि आप बैठ के ना सॉल्व वगैरह करो। तो कुछ इसमें से इसने ठीक किए थे, कुछ इसने गलत भी किए थे, लेकिन कोई नहीं, बच्चे गलतियाँ करके सीखते हैं। तो बस यहाँ पे इसको कुछ सम्स वगैरह मैं करवा रही थी, बाकी जो है ना मैंने कहा था जो चीज़ें अब आपको कन्फ्यूज़न और लग रही है ना वो अकेडमी में जाके ना टीचर से समझ लेना। तो बस यहाँ पे उसको साथ पढ़ा, साथ शाहिर और मारिया को ना मैंने बलून्स वगैरह ले दिए थे, तो ये बाहर दोनों जो है ना आराम से खेल रहे थे, क्योंकि जब इनको पढ़ाना होता है ना तो छोटे बच्चों को आगे पीछे मैं कहना कि बिज़ी कर देती हूँ, अदरवाइज़ जो है ना ये लोग पढ़ने ही नहीं देते उनको। ये लोग अपनी आगे बीच में ना कोई ना कोई नई एक्टिविटी और कोई ना कोई नई शरारत करना शुरू कर देते हैं, तो फिर उनकी जो है ना टाइम अटेंशन है ना स्टडीज़ की तरफ नहीं रहती, वो डाइवर्ट हो जाती है। तो बस ये लोग यहाँ पे खेल रहे थे और साथ मैंने अशा को थोड़ा सा मैथ करवाया। उसके बाद वो अकेडमी चले गए थे बच्चे और मैं यहाँ पे आ गई थी किचन में। आज मैं एक डिफरेंट तरह का जो है ना वो मीठा बना रही थी। मेरा दिल कर रहा था कुछ ना मूंगफली, पता नहीं क्यों मुझे क्रेविंग से आई हुई थी मूंगफली से ना, वो पट्टियाँ नहीं मिलती मूंगफली या तिल की बनी हुई, तो बस मेरा वो खाने को दिल कर रहा था, सोचा चलो खुद ही घर ही बना लेती हूँ। यहाँ पे उसके लिए था एक गिलास जो था मैंने ली थी मूंगफली, एक गिलास जो है मैंने वो लिया था चीनी का और थोड़ा सा मैंने बटर लिया था, ठीक है। जो चीनी थी वो मैंने फ्राई पैन में डाल के हल्की आंच पे ना, मीडियोकर सी आंच थी, बहुत ना तेज़ थी ना बहुत स्लो थी, आंच पे मैंने चीनी को रख दिया। और ये चीनी थोड़ा सा टाइम लेती है, लेकिन ये ख़ुद ही जो है ना ये मेल्ट जब होगी ना तो ये सारी जो चीनी अच्छी तरीके से ना घुल जाएगी, इसका शीरा था बन जाएगा। और इसका कलर ऐसे डार्क ब्राउन सा ही होता है, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं होती कि इस जल गया है। तो बस इसको हल्की आंच पे मैंने चीनी को अच्छी तरीके से यहाँ पे मेल्ट कर लिया था। जब चीनी अच्छे तरीके से जो है ना मेल्ट हो जाएगी तो फिर इसमें मैं ना थोड़ा सा बटर जो है ना वो ऐड कर दूँगी। तो मैंने यहाँ पे इसमें जो बटर ऐड किया ना, देखिए इसकी क्वांटिटी, लेकिन ये जो क्वांटिटी थी ना मेरी थोड़ी ज़्यादा हो गई थी, इसको मुझे ऑलमोस्ट इसका हाफ जो था ना वो बटर लेना चाहिए था। चलो कोई बात नहीं, इंसान अपनी गलतियों से ही सीखता है, लेकिन यहाँ पे मैंने ना बटर थोड़ा सा मैं ज़्यादा डल गया था। तो वैसे अगर आप लोग बनाएं ना तो बटर की क्वांटिटी इससे कम अज़ कम जो है ना वो आधी रखनी है। जब बटर अच्छे तरीके से इसमें मेल्ट हो गया था तो मैंने जो है ना वो इसके नीचे चूल्हा जो है वो बंद कर दिया था। उसके बाद जो मूंगफली थी ना वो मैंने इसके अंदर डाल दी थी। मूंगफली डालने के बाद जो है ना इसको मैंने चम्मच को अच्छे तरीके से इसमें हिलाया था। तेज़ तेज़ करना है ये सारे काम जो बाकी करने हैं ना, इनमें आपने स्लो डाउन नहीं होना। तो बस यहाँ पे इसको तेज़ तेज़ मैंने जो है ना इसमें चम्मच हिलाया था ताकि सारा जो शीरा है ना वो अच्छे तरीके से मूंगफली जो है ना सारी उसमें अच्छे तरीके से जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए ना, कहीं भी उसके कहीं ब्लॉक्स ना बन जाए कि चीनी सॉरी मूंगफली एक जगह पे ना। साथ ही मैंने जो है ब्राउन पेपर ऑलरेडी काट के ना मैंने यहाँ पे शेल्फ पे डाला हुआ था और ये गरम गरम ही जो है ना इसको उठा के इस शीट के ऊपर मैंने फैला दिया था। यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं कि मेरा जो है ना बटर ज़्यादा था, इसलिए जो बटर है ना सारा साइड पे जो है वो पेपर के ऊपर जो है ना अब्जॉर्ब होने लग पड़ा था। और इसके ऊपर डालने के बाद मैंने चम्मच की मदद से इसको हल्का हल्का जो है ना मूंगफली को फैला लिया था, वरना ये बहुत मोटी सी है ना इसकी जो है ना वो लेयर सी बन जानी थी, तो इसलिए इसको फैलाना ज़रूरी था। इसके ऊपर कोट जो है ना ब्राउन शीट काट के रखी थी वो मैंने इसके ऊपर डाल दी और बेलन की मदद से ना आप इसको हल्का हल्का इस तरीके से ना प्रेस कर लें, ठीक है। उससे क्या होगा कि इक्वली जो है ना मूंगफली सारे जो है ना एक लेयर इक्वली जो है ना वो लग जाएगी लेयर ना। लेकिन साथ ही आपने क्या करना है, वेट नहीं करना, साथ ही जो है ना ऊपर से शीट को ना जो है वो हटा लेना है। मेरे से क्या गलती हुई यहाँ पे कि मैंने जो है ना शीट फ़ौरन नहीं थी हटाई, मैंने दो से तीन मिनट मैंने ना इसको छोड़ दिया ऐसे ही। उसका नतीजा ये हुआ कि मेरी जो शीट थी ना वो इसके साथ जो है थोड़ी सी कुछ कुछ जगह से ना इसके साथ ही चिपक गई थी। खैर उतर तो गई थी लेकिन थोड़ा सा मुझे टाइम लगा था उसको उतारने में।
तो एक ही मेरे से गलती हुई थी, लेकिन जो है ना शीट हो गई थी रिमूव, ठीक है। जो नीचे वाली शीट थी वो तो बहुत ईजीली उतर गई, हाँ ऊपर वाली शीट ने थोड़ा सा मसला किया था। अगर ये मेरी शीट ना चिपकती तो उसी टाइम मैंने गरम गरम ही ना इसको नाइफ़ से इसके ना पीसेस काट लेने थे। अब वो मेरी शीट चिपक गई थी इसलिए मेरे से जो है ना पीसेस भी गरम गरम के नहीं कटे। तो फिर उसके बाद मैंने अंकल को बुलाया, मैंने उनको बोला कि आप मुझे ना छुरी की मदद से इनके पीस जो है वो काट दें। फिर यहाँ पे एक बड़ी छुरी ली और उसके ऊपर से जो है ना ये लंगड़ी लंगड़ी वाला जो होता नहीं डंडा वगैरह, वो ऊपर से मार के मैंने छोटे पीस जो है ना वो काट लेते। इतने अच्छे पीस फ़ाइन तो नहीं थे कटे, लेकिन मैंने इसके पास पीसीस काट के इसको ऐसे एक एयर टाइट जार में जो है वो रख दिया था। ये चाय के साथ भी खाएँ तो बहुत मज़े की लगती हैं। मैं घर में मेहमान वगैरह आए ना तो ये जार्स में पड़ी मुझे बड़ी अच्छी लगती हैं कि आप किसी के आगे इसको ना सर्व भी कर सकते हो। एक तो होममेड है और इसका टेस्ट बहुत मज़े का था, बहुत ही मज़े की बनी थी। वैसे ये कुछ गलतियाँ हुई थी मेरे से, लेकिन नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह ना इसको मैं परफेक्टली दोबारा से ना एक बार ट्राई करूँ ताकि परफेक्टली जो है ना मैं बना सकूँ। अपने लिए मैंने चाय बना ली थी, यहाँ पे जो है मैं चाय और इसको एंजॉय करी थी। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी महसूस होगी। अगर आप मुझे कोई अच्छा सा कमेंट भी लिखेंगे ना तो मुझे पढ़ के बहुत अच्छा लगेगा। और अगर वीडियो कोई पार्ट अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।